कनेक्शन में हम जैसे कि रोज़ एक खास मैनेजमेंट को जोड़ते हैं और उनसे समझने की कोशिश करते हैं कि क्या है आगे की कंपनी की रणनीति और निवेशकों के लिए ना ही सिर्फ कंपनी के बारे में हम उनको बताते हैं, साथ ही मैनेजमेंट से आगे के लिए क्या कुछ गाइडेंस है वो भी हम चर्चा करते हैं और साथ ही फंडामेंटल एनालिस्ट से भी स्टॉक नज़रिया उस पर जानने का हम ट्राई करते हैं। तो आज हमारे साथ Corporate Connection में नज़ारा टेक्नोलॉजीज़ के मैनेजमेंट जुड़ चुके हैं, पर जिनसे बात होगी, पर आ, अगर हम नज़ारा टेक्नोलॉजीज़ की बात करें तो अगले तीन से चार साल में मार्जिन्स को लेकर उनकी क्या उम्मीदें हैं। साथ ही बात करेंगे कि तमिलनाडु सरकार ने जो Online Game पर एक Ban लगा दिया गया है उससे कंपनी का कारोबार पर क्या असर पड़ता हुआ दिखा है। इन सभी मुद्दों पर होगी चर्चा, लेकिन मैनेजमेंट से बात करने से पहले आइए जान लेते हैं कुछ बातें कंपनी के बारे में। तो नज़ारा टेक्नोलॉजीज 1999 में कंपनी की यहाँ पे शुरुआत हुई थी और देश की ये दिग्गज मोबाइल गेम कंपनी है। अगर आ, इनके और सेगमेंट्स देखे जाएं तो काफ़ी डाइवर्सिफाइड गेमिंग प्रोडक्ट्स कंपनी ये बनाती है, जहाँ की ई स्पोर्ट्स में भी इनका एक कामकाज है। साथ ही गेमिफाइड लर्निंग जो है कंपनी जो है इसको इसका पूरा सिस्टम बनाती है और पूरा ऑनलाइन जो मार्केट स्पेस है ख़ास तौर से गेमिंग को लेकर वो कंपनी इस कारोबार में है। और साथ ही आगे के लिए क्या है रणनीति और किस तरीके से देखना चाहिए, क्योंकि हमने देखा था कि दिग्गज निवेशक राकेश झुनझुनवाला का इस पे भरोसा था और इन्वेस्ट जब आईपीओ आया था उसके बाद भी एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली। पर आइए मैनेजमेंट यानी नज़ारा टेक्नोलॉजीज़ के एमडी और फाउंडर मिस्टर नितिन को हमारे साथ जोड़ेंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है ET Now Swadesh पे। सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि एक जो ड्रीम हैक है ये पूरे वर्ल्ड का जो है सबसे लार्जेस्ट डिजिटल गेमिंग फेस्टिवल है। इंडिया इस बार जो है इसे होस्ट करता हुआ दिख रहा है, किस तरीके की स्पॉन्सरशिप फ़ी जो है इस इवेंट की हम आते हुए देख रहे हैं और साथ ही क्या प्लान्स हैं इसको फर्दर स्केल अप करने के?
हाँ जी, सो अगर आप देखिए तो ड्रीम हैक पूरे ई स्पोर्ट्स की इंडस्ट्री के अराउंड है। ई स्पोर्ट्स अपने कंट्री में बहुत तेजी से ग्रो हो रहा है। सबके पास मोबाइल फोन है, सबके पास अच्छा डेटा स्पीड्स है एंड सबको गेमिंग खेलना है। तो फिजिकल गेमिंग जो एक फिजिकल टेंजिबिलिटी रहती है, e sports allows that in the form of physical tournaments, festivals. हमने अभी हाल में हैदराबाद में ड्रीम हैक करा, more than a lot of people attended that. अभी हम लोग पूना में एक और दूसरा इवेंट कर रहे हैं, गेमिंग एंड म्यूजिक फेस्टिवल, जिसका नाम एन एच सेवन वीकेंडर है। तो ये इवेंट्स में हमें स्पॉन्सरशिप भी काफ़ी मिलती है, विजिबिलिटी काफ़ी मिलती है और ओवरऑल एक एंथुजियाज्म जो यंगस्टर्स में है वो काफ़ी दिखने को मिलता है हमें।
ठीक है मिस्टर नीतीश, मेरा दूसरा सवाल है आपके मार्जिन्स को लेकर। आपने एक हिंट किया था कि कंपनी के जो हैं वो थोड़े से छोटी अवधि की बात करें तो वहाँ पे लो मार्जिन्स देखने को मिलेंगे। आ, किस तरीके का आईपीस को लेकर, नए आईपी आईपीस को लेकर एक बिल्डअप होते हुए देख रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से ऑपरेटिंग लेवरेज किक इन होगा वहाँ से मार्जिन्स किस तरीके से रिकवर करेंगे, इस पर क्या उम्मीद लगाई जाए?
जरूर। सो हमने ये साल एफ वाई ट्वेंटी थ्री के पूरे साल का एक गाइडेंस दिया है, जिसमें हमने बताया है कि हम 70 to 75% revenue growth करेंगे और एटलीस्ट 10% margin maintain करेंगे। हमारा ख्याल है कि जो ई स्पोर्ट्स बिजनेस स्पेशली हमारा, जहां हम मार्केट लीडर है, ऑलमोस्ट 80% मार्केट शेयर है हमारा, उसमें हम जितना तेजी से ग्रो करते जाए, जितनी आईपीस क्रिएट करते जाए, जितनी अलग-अलग प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज करते जाए, वो एक हमारा डिफरेंशिएटर हो जाएगा, एक मोट हो जाएगा और हमारा कंपटीशन हमें कैचअप नहीं कर पाएगा। सो इसलिए काफी जो हमारे मार्जिन एक्चुअली बनते हैं, हम उसको Reinvest कर लेते हैं फॉर फर्दर ग्रोथ और ये आपको ग्रोथ में दिख रहा है। हमने पहले स्टार्टिंग ऑफ द ईयर बोला था कि हम ये साल 50% ग्रोथ करेंगे, पर हमने हाल में इसको रिवाइज करके 70 टू 75% कर दिया है। तो reinvestment of margin for growth is what we are doing, but at the same time हम लोग प्रॉफिटेबल ग्रोथ ड्राइव कर रहे हैं। हमारी कोई भी कंपनी लॉस नहीं कर रही है और सब पॉजिटिव कैश फ्लो जनरेट कर रही है। तो उस कारण से हम काफी खुश हैं कि बिना लॉस करे, बिना बर्न करे हम लोग काफी तेजी से ग्रोथ कर पा रहे हैं।
ओके, ग्रोथ तो अच्छी तरीके से होते हुए देख रहे देख रहे हैं मिस्टर नीतीश, जहाँ पे आपके सभी सेगमेंट्स जो हैं वो बेहतरीन तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। पर आगे के लिए कंपनी के जो ग्रोथ ड्राइवर्स की बात करें तो आपको क्या लगता है कौन से वो की ग्रोथ ड्राइवर्स रहेंगे जहां से कंपनी के फाइनेंशियल्स को भी एक बूस्ट आता हुआ दिखेगा?
जरूर, ई स्पोर्ट्स एक एरिया है जिसमें काफी ग्रोथ आ सकती है। हमारा जो गेमिफाइड लर्निंग बिजनेस है किडोपिया, वो काफी अभी तेजी से ग्रो हो रहा है। हाल में हमने एक नया एक्विजिशन यूएस में करा था, जिनका प्रोडक्ट है एनिमल जैम, वो भी अभी काफी अच्छे से ग्रो करने लग रहा है। तो नज़ारा की एक खासियत है कि हमारे पास मल्टीपल ग्रोथ इंजन्स है और काफी हमें दिख रहा है कि हमें काफी ग्रोथ इंजन्स अच्छे चलेंगे आगे वाले साल में भी, और हम काफी एक्साइटेड है इसको लेके।
ओके मिस्टर नीतीश, मेरा आखिरी सवाल आपसे होगा कि अगर हम आ, पूरे सेक्टर की बात करें तो कई सारे रेगुलेशंस जो हैं हम आते हुए देखते हैं यहाँ पे। अगर आ, इस महीने की शुरुआत में देखें तो तमिलनाडु सरकार ने भी वहाँ पे ऑनलाइन गेमिंग पे Ban लगाया है, जहाँ पे रमी और पोकर पे उन्होंने पूरी तरीके से Ban लगा दिया है स्टेट को लेकर। आपसे समझना चाहेंगे कि इस पर्टिकुलर स्टेट से कितना कंट्रीब्यूशन आया करता था नज़ारा टेक्नोलॉजीज़ का और किस तरीके से आप इसका इम्पैक्ट होते हुए देख रहे हैं?
तो इस इम्पैक्ट से हमारा एक परसेंट से कम इम्पैक्ट है हमारे रेवेन्यू पे, क्योंकि ओवरऑल जो रियल मनी गेमिंग बिजनेस है वो खाली पाँच परसेंट है हमारे पूरे बिजनेस का। सो तमिलनाडु Ban से हमें लेस देन वन परसेंट इम्पैक्ट है, तो नज़ारा को ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं है, बट आगे हम देखेंगे कि ये कैसे डेवलप होता है। तमिलनाडु ने एक बार पहले भी Ban करा था, फिर हाई कोर्ट ने उसको रिवर्स कर दिया था, अभी एक और बार Ban करा है, तो कैसे फाइनल रेजोल्यूशन इसका होता है वो हम लोग क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं।
बहुत शुक्रिया मिस्टर नीतीश आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और आगे के लिए क्या ग्रोथ आउटलुक है, कौन से की ड्राइवर्स हैं, ये पूरी जानकारी हमारे दर्शकों तक बचाने पहुंचाने के लिए। आज देखें तो शेयर में फिलहाल जो है करीब डेढ़ परसेंट की गिरावट हम ज़रूर देख रहे हैं, पर ये थे नज़ारा टेक्नोलॉजीज़ के फाउंडर और एमडी मिस्टर नीतीश, जहां पे उनका कहना है कि आगे चल के कंपनी का ग्रोथ आउटलुक काफ़ी पॉजिटिव है, नए सेगमेंट्स में भी वो आने का पूरा ट्राई कर रहे हैं और आगे चल के ई स्पोर्ट्स एक सेगमेंट है जहां पे उनको लगता है एक की ग्रोथ ड्राइवर साबित हो सकता है। पर आइए समझते हैं हमारे फंडामेंटल एक्सपर्ट से भी कि कैसा लगता है उनको नज़ारा टेक्नोलॉजीज। और इसके साथ अब हमारे साथ जुड़ रहे हैं मिस्टर अविनाश गोरक्षकर जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है अविनाश जी ET Now Swadesh पे। आपने मैनेजमेंट को सुना और शेयर में तो देखिए दिग्गज निवेशक राकेश झुंझुनवाला जी का भी भरोसा था। कैसा लगता है आपको नज़ारा टेक्नोलॉजीज और क्या यहाँ से एक अच्छी अपसाइड की उम्मीद करनी चाहिए इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से?
श्रेष्ठी, मुझे लग रहा है कि देखिए नज़ारा टेक्नोलॉजीज एक ऐसा सेक्टर में है जहाँ पे ग्रोथ पोटेंशियल बहुत मजबूत है अगले दो तीन सालों के लिए, लेकिन जो नंबर्स कंपनी ने प्रोड्यूस किए हैं पिछले एक दो क्वार्टर से, इसमें कोई डाउट नहीं कि थोड़ा बहुत मार्जिन प्रेशर कंपनी को दिख रहा है, स्पेशली अगर हम इसका सितंबर 22 क्वार्टर का you know margin picture देखें। लेकिन ओवरऑल मुझे लग रहा है कि अगर नजरिया कम से कम you know डेढ़ दो साल का है तो डेफिनेटली शेयर ऊपरी लेवल से काफी टूटा है। थोड़ा सा यूनिक बिजनेस मॉडल है और uh, मैं सुन रहा था कि गेमिंग बिजनेस पे थोड़े से रिस्ट्रिक्शंस government ने अनाउंस किए हैं, लेकिन फिर भी uh, मुझे लग रहा है कि ये एक ऐसा सेगमेंट है जो बहुत तेजी से बढ़ रहा है और इसका फायदा स्पेशली ई स्पोर्ट्स के लिए कंपनी को काफी मिलेगा। तो जिनको डेढ़ दो साल का टाइम फ्रेम रखना है वो डेफिनेटली इसमें थोड़ा सा निवेश कर सकते हैं, लेकिन लंबी अवधि का टाइम फ्रेम रखें क्योंकि शॉर्ट टर्म में मुझे नहीं लग रहा है कोई बड़ा ट्रिगर है, क्योंकि शेयर ऑलरेडी काफी ऊपरी लेवल से गिरा है, तो अर्निंग्स रिकवरी होते होते शायद थोड़ा सा टाइम लेगा, बट डेफिनेटली बिजनेस।